मॉनिका जेन वेलकम बेक तो माई यूट्यूब चैनल मॉनिका में दियार्ट आज की वीडियो में कुछ फीलप के बारे में बताने वाले हूं मैं इसमें कंटिनू कर रहे हूं मैंने इस शेप पहले से ड्रो कर लिया है इसमें मैं कुछ एडवांस फिलप यूज करने वाली हूं यह शेप मैंने पहले से ट्रो कर लिया है इस तरीके से यहां से पहले बोडर लेना है इसका पिकोक का यह वाला बोडर आपको पहले ही क्लियर कर देना है और यह ऐसे लाइन उठा के डालनी है फिलप के लिए इससे आपकी जो लाइन में कहीं पर भी दाने कुछ रहेंगे तो यह क्लियर हो जाएगा यह से बारिक बारिक स्केल्प लेने है आपको फिर बड़ा वाला स्केल्प और फेंट्स में डाइरेक बोडर यूज़ कर रहे हूं बट आप लोगों कुछ दो लाइन ट्रो करके उसके बाद यूज़ में फिलप करना है प्रेंट्स वीडियो की स्केल्प थोड़ी सी फास्ट कर रहे हूं आप फिलप इतना ध्यान से देखिएगा ज्यादा फास्ट नहीं करूंगी इतना है कर दो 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 कर झाल झाल प्रफ़ झाल कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर को कर दो कर दो कर दो, कर दो कर दो कर दो कर दो दो कर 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 कर दो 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 कर झाल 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 आप लोग देख सकते हूं कि यह मेरा डिजाइनर पेचवर का जो फील अप है वो रेडी हो गया है तो फ्रेंड्स इसका जो शेप का आउटलाइन का जो वर्क रहे है वोगल इस्टिक्शन बॉक्स में आप लोगों को दे दूंगी आप महां से डाउनलोड करके पिंट आउट लेके आप सेम इस तरह से फिल अपकी प्रेक्टिस कर सकते हो आपको मेरा ये वीडियो और आज की डिजाइन अगर पसंद आई हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें मेरे वीडियो को शेर करें ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस करनें सब्सक्राइब और मेरे